नमस्कार दोस्तों, HELLO DOCTOR में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। हमारा जो शरीर है उसका ध्यान रखने की बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है। हमारे शरीर का एक एक अंग हमारे लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है और सबसे महत्वपूर्ण है रक्त। हाँ जी, आज HELLO DOCTOR में हमारे साथ है blood bank medical officer doctor Manoj Lanjewar ji. तो सर बहुत बहुत स्वागत है हमारे शो में आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद सभी दर्शकों को, बहुत बहुत धन्यवाद।
जी जी, इनसे बातें करेंगे हम रक्तदान से जुड़ी हुई, रक्तदान से जुड़ी हुई बहुत सारी भ्रांतियाँ होती है, जो भी कन्फ्यूजन है आपके दिमाग में, कोई भी सवाल है तो आप डॉक्टर साहब से पूछ सकते हैं। हमारा टोल फ्री नंबर है one eight double zero two double three nine four one eight. एक बार फिर से रिपीट करती हूँ, स्क्रीन में आप नंबर देख भी सकते हैं, one eight double zero two double three nine four one eight. आज का हमारा विषय है RAKTADAN JEEWAN DAN। Doctor साहब, शो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले जानना चाहूँगी कि रक्तदान क्यों करना चाहिए और रक्तदान से जुड़ी कुछ प्राथमिक जानकारियाँ भी मैं आपसे जानना चाहूँगी।
सबसे पहली बात है कि हम आर्टिफिशियल ब्लड नहीं बना पाए हैं अभी तक।
बिल्कुल।
कुछ बने हैं परफ्लोरोकार्बन वगैरह, पर ये बहत्तर घंटे से ज़्यादा वर्क नहीं करते हैं और इसके अपने एक साइड इफ़ेक्ट है क्योंकि सिंथेटिक है ये, है ना।
जी। हम्म, हम्म, हम्म। जी, जी।
तो हर व्यक्ति के शरीर में लगभग लगभग पाँच लीटर खून रहता है और ऐसा समझिए कि दो यूनिट हमारे पास ईश्वर प्रदत्त ज़्यादा है ब्लड है, तो हम हर तीन महीने में, अगर पुरुष वर्ग है तो वो हर तीन महीने में और महिलाएँ जो है वो साल में तीन बार, मतलब चार महीने में एक बार, वो अगर वो फिट है, वजन पैंतालीस किलो से ज़्यादा है, उम्र अट्ठारह से साठ के बीच की है, अगर आप साठ साल तक लगातार ब्लड देते हैं तो पाँच साल का आपको एडवांटेज मिलेगा कि आप पैंसठ तक दे सकते हैं।
हम्म। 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 अच्छा। हम्म। हम्म। साल में 3 बार। जी। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
स्वस्थ व्यक्ति होना चाहिए, हीमोग्लोबिन जो है आपका बारह पाँच के ऊपर होना चाहिए।
जी। जी, जी।
तो अगर ये सभी चीज़ें आप फुलफिल करते हैं, इसके अलावा कम से कम सौ सवाल जवाब होंगे आपके ब्लड बैंक में, तब आप ब्लड देने के योग्य घोषित किया जाएँगे और आपका ब्लड पेशेंट को बहुत ज़्यादा फ़ायदा करेगा और उसका जीवन बचा सकता है वो।
हम्म। जी, जी। हम्म। सर, ब्लड देते वक्त जो फॉर्म दिया जाता है, जैसे कि मैंने देखा है, तो कुछ लोग ज़रूरी नहीं सही जानकारी भरे, तो इसका क्या किया जाता है फिर?
हाँ। नहीं, इसके लिए काउंसलिंग की जाती है, उनकी जानकारी को माना नहीं जाता।
हम्म।
जैसे उन्होंने जो भर दिया है तो हम, हम विश्वास नहीं कर सकते हैं।
जी। हम्म, हम्म। बिल्कुल।
हाँ, हम फिर से उसको काउंसलिंग रूम में लेके जाते हैं और उससे एक-एक सवाल फिर से किया जाता है।
हम्म।
कुछ ऐसे सवाल हैं जो लोग बाग आंसर नहीं करना चाहते हैं, पर उनको बताया जाता है कि अगर आपने झूठ बोल के ब्लड दे दिया तो इससे पेशेंट की जान जा सकती है, क्योंकि एक विंडो पीरियड होता है कोई भी बीमारी का, जैसे एचआईवी का है, हेपेटाइटिस का है, वीडीआरएल का है।
हम्म। हम्म, बिल्कुल। हम्म। जी। हम्म, हम्म। जी।
शुरुआत के छः महीने में कोई भी टेस्ट शत प्रतिशत नहीं बता सकता कि उनकी भी बीमारी है या नहीं।
हम्म। जी, जी।
इसलिए हम ब्लड बैंक में हम लोग एक चीज़ और प्रमोट करते हैं कि सेफ डोनर।
हम्म।
सेफ डोनर वो डोनर होता है जो हर तीन तीन महीने में ब्लड देता है, तो उसका क्या है, हर तीन तीन महीने में चेक होते रहता है।
हम्म। जी।
तो वो जब आता है तो हमारा भी कॉन्फिडेंस बहुत अच्छा रहता है, ऑपरेटिंग डॉक्टर का भी कॉन्फिडेंस बहुत अच्छा रहता है, क्योंकि उनके भी हाथ में जब वो निडल से काम करते हैं तो वो प्रिक हो सकता है, उनको भी उनको भी खतरा रहता है।
अच्छा। हम्म, हम्म, हम्म। जी, जी। हम्म। एग्जैक्टली। जी, जी।
नर्सेज जो है और मेडिकल स्टाफ है उनको भी खतरा रहता है।
हम्म।
तो हमारा ये कहना रहता है कि ऐसे डोनर जो अपनी ज़िंदगी में तीन बार से ज़्यादा ब्लड दे चुके हैं, उनका ब्लड सेफ ब्लड कहते हैं हम लोग, क्योंकि वो तीन बार टेस्ट हो चुका है, छः महीने का पीरियड जो विंडो वो निकल चुका है।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
तो ऐसे डोनर को हम बहुत ज़्यादा प्राथमिकता देते हैं। और ऐसे हमारे पास कम से कम एक लाख के ऊपर डोनर है।
जी, जी। हम्म।
कुछ डोनर ऐसे हैं जो सौ से ज़्यादा ब्लड डोनेट कर चुके हैं। तो ये बहुत बड़ा अचीवमेंट है हमारे शहर के लिए।
जी, जी, जी। जी।
और अभी ये जो समय आया है, एक तो कोरोना के समय थोड़ा सा ब्लड डोनेशन में थोड़ा सा लोगों के मन में डर आया था, लेकिन उसकी कोई डरने की बात नहीं है, क्योंकि ब्लड से कोरोना कभी नहीं फैलता, क्योंकि ये रेस्पिरेटरी वायरस है।
हम्म। जी, जी। हम्म, हम्म। जी, जी। सर हमारे साथ हमारे पहले कॉलर जुड़ चुके हैं।
और ब्लड बैंक, हाँ। हम्म, हम्म।
हेलो। हेलो।
हेलो नमस्ते
हेलो, कौन बोल रहे हैं, कहाँ से बात कर रहे हैं?
हेलो नमस्ते डॉक्टर साहब।
नमस्ते।
नमस्ते, कौन बोल रहे हैं, कहाँ से बोल रहे हैं आप?
मैं जिला बलरामपुर से हरवंश कुमार बोल रहा हूँ।
जी, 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 बहुत बहुत स्वागत है। क्या जानना चाहेंगे आप हरिवंश जी?
सर मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि
जी, जी, पूछिए अपना सवाल।
जी मैं ये पूछ रहा हूँ सर कि रक्तदान करने से कोई शरीर में हानि होता है क्या?
ये सबसे बड़े कंफ्यूजन होती है लोगों के मन में कि नुकसान तो नहीं हो जाएगा शरीर को कोई।
जैसे आप कोई भी चीज़ की प्रैक्टिस करते हैं, जैसे आप पुस्तक पढ़ते हैं तो आपकी बुद्धि कम नहीं होती है, आप कसरत करते हैं तो आपका शरीर कमज़ोर नहीं होता है।
हम्म। जी।
तो वैसे ही इसमें भी है कि रक्तदान करने से हमें कोई कमज़ोरी नहीं आती, बल्कि आप मानसिक रूप से इतने सुदृढ़ हो जाते हैं कि आपका रोड साइड अगर एक्सीडेंट हो जाए, दो तीन मिनट ब्लड निकल जाए, तो आम आदमी उसको देख के बेहोश हो जाते हैं।
बिल्कुल। हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। जी।
थोड़ा सा इतना सा भी खून निकलेगा ना, वन एम एल ब्लड को देख के बेहोश हो जाते हैं।
बिल्कुल। जी।
आपको सब बेहोशी नहीं आएगी, आप घर पैदल जा सकते हैं। तो इतना कॉन्फिडेंस बढ़ जाता है ब्लड देने से, और ये बहुत अच्छा है ब्लड देना, इसमें डर डरने की कोई बात नहीं है।
जी। जी। जी, जी। अ, सर ब्लड देने से फ़ायदे भी बहुत होते हैं, जैसे कि मैंने आपसे जाना है, तो मैं जानना चाहूँगी क्या-क्या फ़ायदे हैं इसके?
सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है कि आज अब ये देखिए कोरोना पीरियड चल रहा है जैसे, है ना, हर व्यक्ति तनाव में है, किसी की नौकरी छूट गई, कुछ हो गया, डिप्रेशन के इतने ज़्यादा हम फ्रंट पेज में हम न्यूज़ पढ़ रहे हैं कि कुछ लोगों ने ऐसे कर लिए जो अपने जीवन अपने परिवार को नुकसान कर दिया, है ना।
हम्म, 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 हम्म। हम्म, जी। बहुत ज़्यादा। जी। हम्म, हम्म। जी।
तो ये ऐसा क्यों होता है? क्योंकि डिप्रेशन में चले जाते हैं।
हुँ।
ब्लड देने से आदमी डिप्रेशन से निकलता है।
जी।
सबसे ये परमानेंट इलाज है। अगर आपको डिप्रेशन हो रहा है तो आप कोई डिप्रेशन की दवाई खाएँगे तो हो सकता है छः घंटे के बाद उसका असर कम हो जाए, है ना, और हो सकता है छः महीने डॉक्टर आपको खिलाए।
लोग बहुत परेशान होते हैं इससे। हुँ।
आप ब्लड बैंक में जाइए, ब्लड डोनेट करिए, आपका डिप्रेशन ऐसे खत्म।
हुँ, हुँ।
क्यों होता है ऐसा मैं आपको बताऊं, क्योंकि आपको शरीर का महत्व समझ आता है।
जी, जी।
पेशेंट के रिलेटिव आपको एज ए हीरो, कई लोग तो देवदूत समझिए, कई लोग तो ऐसा मतलब, अ, मतलब मैंने उनके भाव देखे हैं।
हुँ। बिल्कुल सर।
हम कभी-कभी एफेरेसिस करते हैं, हम लोग डेढ़ से ढाई लीटर ब्लड प्रोसेस करते हैं, तो हमने देखा है कि वो अक्सर तो उन, उनको धन्यवाद नहीं बोल पाते, रोने लग जाते हैं।
हुँ। जी।
कुछ लोग तो पैर पकड़ लेते हैं।
जी।
उनको ये नहीं समझ आते हैं कि कोई व्यक्ति अपना पेट्रोल खर्चे करके, अपना टाइम खर्चा करके तीन-तीन घंटा प्रोसेस रहता है।
हुँ।
कुछ कुछ ब्लड की प्रोसेसर ऐसी है जो तीन मिनट में पूरी हो जाती है, जो सिंपल डोनेशन होता है।
हुँ। बिल्कुल।
लेकिन एफेरेसिस में दो-दो घंटा, तीन-तीन घंटा लोग बाग जब ब्लड देते हैं, लगातार आता है, फिर वापस जाता है, फिर आता जाता है, तो प्लेटलेट की कमी जैसे डेंगू के केस में होता है, कैंसर के केस में देखते हैं ना, तो मैं आपको बता रहा हूँ कि वो देखने के बाद तो उनकी आंखें देखने लायक रहती हैं, उनके भाव देखने लायक रहते हैं, वो उनको भगवान मानने लग जाते हैं।
जी, जी। हुँ, हुँ। हुँ। जी।
हमको एक बार धन्यवाद नहीं देंगे, लेकिन वो डोनर को इतना धन्यवाद देते हैं कि डोनर इतना खुश हो जाते हैं।
डोनर को बिल्कुल धन्यवाद दिया जाता है। जी।
और पेशेंट जो वो देखता है उस प्रोसीजर को, ब्लड बैंक में जाने के और एक फ़ायदा होता है कि आपके मन से डर निकल जाता है और आप भी ब्लड, जैसे कोई व्यक्ति आता है ब्लड बैंक, पहले बोलता है मैं ब्लड नहीं दूंगा, फिर आप देखते हैं कोई महिला ब्लड दे रही है, कोई यंग एज का लड़का ब्लड दे रहा है, कोई साठ साल के उम्र में ब्लड दे रहा है, कोई पैंसठ साल की उम्र में दे रहा है, तो उनका भी कॉन्फिडेंस बढ़ता है।
हुँ। हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ। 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 हुँ, हुँ।
पेशेंट के रिलेटिव जो पहले दो तीन यूनिट बिना रिप्लेसमेंट के, बिना ब्लड बैंक में जमा किए लेके जाते हैं, वो बाद में खुद देने लग जाते हैं।
हुँ, हुँ। हुँ।
तो ये बहुत बड़ा फ़ायदा है ब्लड बैंक में आने के बाद में, कॉन्फिडेंस बढ़ जाता है।
जी। तो एक कॉन्फिडेंस भी बढ़ता है।
ये सबसे बहुत बड़ी बात है।
जी, जी।
डिप्रेशन से निकल निकलने में मदद मिलती है।
जी।
दूसरा क्या है, आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल डाउन होता है, ब्लड प्रेशर 10 मिलीमीटर कंट्रोल हो जाता है।
जी।
आप ब्लड देने के पहले ब्लड प्रेशर नापिए और ब्लड देने के बाद 10 मिलीमीटर।
इतने फ़ायदे। जी। जी, जी।
तो अगर आप लगातार ब्लड डोनेट करेंगे तो मेरे कई ऐसे डोनर हैं, मैं आपको बताऊंगा, जिनका ब्लड प्रेशर मैंने जब पहली बार नापा था two hundred by one fifty के ऊपर चल रहा था।
हुँ। हुँ। जी।
तो उन लोगों ने कहा कि सर हम दवाई खाना ही नहीं चाहते हैं। तो मैंने कहा ठीक है, आप रेगुलर ब्लड डोनेट करिए।
हुँ, हुँ। हुँ।
तो अब मैं बताऊं, उनका नॉर्मल चल रहा है ब्लड प्रेशर।
जी, जी, जी। अ, सर और भी बातें जानेंगे, हमारे साथ एक कॉलर जुड़ चुके हैं। हेलो।
हेलो हाँ दीदी नमस्कार, डॉक्टर साहब भी नमस्कार।
हेलो।
नमस्कार।
नमस्कार, कौन बोल रहे हैं, कहाँ से बात कर रहे हैं आप?
भागवत निर्मलकर कौरा जेवरा जिला बेमेतरा बोलत हूँ।
भागवत जी हैं बेमेतरा से, बहुत बहुत स्वागत है।
हाँ
क्या जानना चाहेंगे? भागवत जी पूछिए सवाल।
प्रश्न है आज के दीदी
जी। हम्म।
कि हमन जो ब्लड देता है तो कौन समय में ब्लड देना चाहिए और ब्लड दे के साथ साथ कौन कौन से सावधानी है, और अभी जैसे कोरोना काल में ब्लड दे के पहले का का सावधानी बरते पड़ते, एक बारे में विस्तृत जानकारी दे।
जी, जी, ये सब सवाल मन में आते ही होंगे लोगों के।
हाँ हाँ हाँ।
जी।
तो कोरोना में जो सावधानी है वो तो ब्लड बैंक ज़्यादा रखता है, क्योंकि हमको सैनिटाइज करना पड़ता है ब्लड बैंक के हर चीज़ों को।
हुँ, हुँ, हुँ।
और सारे डिस्पोजेबल आइटम रहते हैं।
हम्म।
पहली बात बता दूं कि ब्लड से कभी भी किसी को कोरोना नहीं हो सकता है, बल्कि आपने सुना होगा कि एक ब्लड का एक प्रोडक्ट है जो प्लाज्मा है ना, वो कोरोना पेशेंट को चढ़ाया जाता है बल्कि, है ना, मतलब ठीक बाकी समय अपन देखते हैं कि अगर कोई वायरस का टेस्ट पॉजिटिव आ जाए तो वो डोनर डिफर होता है, लेकिन कोरोना के समय ऐसा है कि जिनको कोरोना हुआ है उनका भी ब्लड काम में आ रहा है, वो एंटीबॉडी सामने वाले को दे पाते हैं, वो वैक्सीन जैसे वर्क करता है।
हम्म। हम्म, हम्म। जी, जी। अच्छा। हम्म। अच्छा।
जैसे अभी हम बोल रहे हैं सैनिटाइजेशन करना चाहिए, हैंड वॉश करना चाहिए, सोशल डिस्टेंसिंग रखना चाहिए, तो वैसे ही ये प्लाज्मा का भी बहुत जगह थेरेपी सक्सेस हुई है, कई जगह नहीं भी हुई है।
हम्म।
और वो पेशेंट के कंडीशन के ऊपर डिपेंड कर रहा है कि वो सीवियर था कि माइल्ड था कि मॉडरेट केस था, उसके ऊपर डिपेंड रहता है।
सर, जैसे किसी पेशेंट को कोरोना हुआ है तो क्या वो उस समय ब्लड दे सकता है किसी पेशेंट को अगर ज़रूरी है तो?
नहीं नहीं, पेशेंट नहीं दे सकता, पेशेंट कभी भी ब्लड नहीं देगा।
जी।
जो कोरोना से ठीक हो गए हैं वो ब्लड दे सकते हैं।
तो सर, ठीक होने के कितने दिनों बाद वो डोनेशन कर सकते हैं?
ये कि अगर प्लाज्मा डोनेशन करना है तो 28 दिन के बाद टेस्ट आपका नेगेटिव होना चाहिए और उसके एंटीबॉडी का जो लेवल रहता है डाइल्यूशन में 640 के ऊपर होना चाहिए।
हम्म। जी, जी, जी।
और सामान्यतः हम छः महीने का डिफर कर देते हैं, फिर अगर एक बार डोनर आया है तो उसको छः महीना नहीं देना, क्योंकि वायरस है जो भी है ये।
जी। जी, जी। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
हम्म।
जी, जी, बिल्कुल।
लेकिन पेशेंट के लिए अगर ट्रीटमेंट पार्ट है और उसको हम उसको थेरेपी के रूप में जब ले रहे हैं उसमें दे सकता है।
हम्म। हम्म। हम्म, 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 हम्म। और सर, जैसे अभी कोरोना का टाइम है तो अभी रक्तदान शिविर लगाना मतलब कितना सेफ हो सकता है, और अ, अगर रक्तदान शिविर में अ, लग भी रहा है, लोग रक्त दे भी रहे हैं, तो सावधानियां क्या-क्या होनी चाहिए इसमें?
सबसे पहली बात है कि सोशल डिस्टेंसिंग दूर रहे हैं ना।
बहुत ज़रूरी चीज़ है। जी।
जैसे अभी हम पहले ब्लड लेते थे, एक घंटे में समझ जाइए कि बहुत लोगों का ब्लड ले लेते थे कैंप में, अब वैसा नहीं हो सकता है।
हम्म। हम्म, हम्म, जी। अच्छा।
हमको अगर ब्लड बैंक में जाना है तो उतनी बड़ी टीम लेके जाना पड़ेगा, उतना वो हमको देखना पड़ेगा कि कितने देर तक उसको लिटा के रखना है, कितने देर बाद उसको छोड़ना है, पास पास तो नहीं खड़े हैं, तो ये सब चीज़ों को देखना पड़ेगा।
हम्म। हम्म, हम्म।
पर आप कर सकते हैं ब्लड डोनेट, कोई दिक्कत नहीं ब्लड डोनेशन में।
सर, लोग इतना डरते क्यों हैं रक्त देने से, मैं जानना चाहूँगी, क्योंकि आपके सामने तो ऐसे केसेस आए दिन आते ही रहते होंगे कि वो ब्लड नहीं देना चाहते, क्यों नहीं देना चाहते हैं?
एक्चुअली वो मैंने कहा ना कि ब्लड बैंक में आएंगे तो उनका डर खत्म होगा, पहली बात तो देखेंगे नहीं तब तक समझेंगे नहीं, है ना।
हम्म, हम्म। <laughs> जी।
दूसरी बात ये होती है कि हमारे आध्यात्म में कहीं पर ऐसा नहीं उल्लेख है कि जैसे कहे गौ दान करने से पुण्य मिलता है, तो हमारा देश ऐसा है कि थोड़ा पुण्य वगैरह कमाने के लिए कुछ ये सब चीज़ें हैं।
हम्म। <laughs>
अगर उनके मन में ऐसा पता चल जाए, मैं आपको बताना चाहूँगा कि मनुष्य एक ऐसा प्राणी है जो दूसरे की भलाई कर सकता है।
हाँ। जी। जी।
मनुष्य जन्म ही परोपकार के लिए हुआ है, है ना।
हम्म, हम्म,
और ये समझिए कि मनुष्य ही मुस्कुरा सकता है, मनुष्य ही दूसरों को खुश कर सकता है, क्योंकि उसके में एक चीज़ होती है।
हम्म। बिल्कुल।
तो जैसे ही आप कुछ अच्छा काम करते हैं तो आपको बहुत अच्छा लगेगा।
हम्म।
लेकिन अगर आपने देखा नहीं है ब्लड डोनेट करते हुए किसी को, इसलिए तो हम देखते हैं कि जब हम ब्लड बैंक में किसी को बुलाते हैं तो कम डोनेशन होता है, लेकिन अगर वो कैंप में जाते हैं तो वहाँ उनका कॉन्फिडेंस लेवल इतना ही होता है कि पहले तो जैसे हम कोई कॉलेज में गए तो आपको पता चलेगा कि शुरुआत के एक घंटे में कोई ब्लड नहीं देता, फिर पता चलता है कि कोई गर्ल्स आके ब्लड डोनेट कर दिया अठारह साल की, तो सबको जोश आ जाता है, या कोई और टीचर आके ब्लड डोनेट कर दिए तो एकदम उत्साह आ जाता है।
हम्म। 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 हम्म, हम्म, हम्म। तो लोग खुद से मोटिवेट होते हैं। हम्म। हम्म। सर लोग इन्फ्लुएंस भी होते हैं एक दूसरे से। जी, जी।
उसके बाद ये धड़ाधड़ ब्लड डोनेशन होता है कि 400-500 बॉटल तक ब्लड आ जाते हैं।
ये <laughs> आपने बिल्कुल सही कहा।
तो क्या देखना बहुत ज़रूरी है और समझना बहुत ज़रूरी है, और इसको मेरे ख्याल से स्कूल के पाठ्यक्रम में भी समझाया जाना चाहिए।
जी, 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 जी। हुँ।
और मोटिवेशन, ये आप, आप दूरदर्शन का जो प्रोग्राम देख रहे हैं, हो सकता है बहुत लोग इससे मोटिवेट होंगे और इस तरह के प्रोग्राम होते रहना चाहिए।
हाँ, हाँ। बिल्कुल सर। जी, जी।
दूरदर्शन इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद है ना दूरदर्शन का।
<laughs> का पात्र है।
हाँ हाँ, बहुत बड़ा काम किया आपने, आपको लग रहा है लेकिन बहुत बड़ा है, किसकी जान बचेगी हम नहीं बता सकते हैं।
जी, जी। सर हमारे साथ कॉलर जुड़ चुके हैं। बिल्कुल सर। सर हमारे साथ कॉलर जुड़ चुके हैं। हेलो।
जी
हेलो।
हेलो
हाँ
हाँ जी,
मैडम जी नमस्ते डॉक्टर साहब।
जी, कौन बोल रहा है?
नमस्कार नमस्कार।
नमस्ते, कौन बोल रहा है?
हमारा नाम प्रतीक है मैं पंजाब से बोल रहा हूँ।
पंजाब से बोल रहे हैं, बहुत-बहुत स्वागत है, क्या जानना चाहेंगे?
मैम जो दारू पीते हैं उनकी वो खून डोनेट कर सकते हैं क्या?
अ, इनका सवाल है कि जो लोग ड्रिंक करते हैं रेगुलरली या जो भी वो ड्रिंक
क्या पूछा? हाँ, कुछ देर के लिए उनका मना रहेगा जब तक प्रभाव रहता है उस अल्कोहल का। वो इसलिए मना रहता है कि देखिए कि हम जब ऑपरेशन में वो ब्लड जा रहा है, कहाँ जा रहा है हमें पता नहीं है, तो हम ऑपरेशन टेबल में एक मेडिसिन चलाते हैं, है ना, वो मेट्रोजिल होती है।
हुँ, हुँ, जी।
तो मेट्रोजिल जो रहता है एनारोबिक बैक्टीरिया को किल करने के लिए हम लोग ज़्यादातर लगाते हैं।
जी।
तो वो अगर चल रहा है और उसके साथ में हमने ऐसा ब्लड दे दिया जिसमें अल्कोहल की मात्रा है, तो वो डाइसल्फिराम लाइक रिएक्शन होता है, इतनी वॉमिटिंग होती है पेशेंट को कि ऑपरेशन में बहुत दिक्कत हो सकती है।
हुँ। हुँ। हुँ।
और लेटे लेटे अगर उसको वॉमिटस चले गया, आपने देखा होगा कि एनेस्थेटिक क्या करते हैं, सक करते रहते हैं, है ना, कुछ एक सक्शन मशीन से क्यों करते हैं, क्योंकि कोई चीज़ हमारी लंग्स में नहीं चले जाए, क्योंकि हमारा जो फेफड़े की जो नली है यहाँ पर आहार नली के पीछे भाग में, हम जब लेटे रहते हैं, हम लेट के खाना कभी नहीं खाते, क्योंकि क्यों नहीं खाते, क्योंकि वो जाके फंस जाएगा आहार नली में, तो वो उसमें बहुत बड़ा खतरा है।
जी, जी, जी। हुँ, हुँ। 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 नहीं खा पाते, बिल्कुल। उम, जी, जी, बिल्कुल।
तो आपको ब्लड बैंक में मैंने सबसे पहले कहा है कि झूठ बोल के ब्लड नहीं देना है, हर चीज़ सच बतानी है आपको।
बिल्कुल।
अगर आपने थोड़ा भी गलत कर दिया और वो मिस्टेक हो गया तो वो पेशेंट के लिए जानलेवा भी हो सकता है। इसलिए बहुत ज़रूरी कि आप सच बोल के दें। जैसे अगर अल्कोहल आपने पिया तो बिल्कुल बताना ही पड़ेगा आपको।
तो इस कार्यक्रम के माध्यम से हुँ।
तो नशे के हालत में तो आप बिल्कुल, लेकिन ड्रग एडिक्ट ब्लड डोनेट नहीं कर सकते, जिनके मल्टीपल पंक्चर हैं, या हमको ऐसा डाउट आ गया कि भाई वहाँ पर तो बहुत इतनी सारी सुई क्यों लगी हुई है, और उसको देखने से भी हम लोग का एक अनुभव रहता है, हम लोग समझ जाते हैं कि ये कुछ प्रॉब्लम है, उसको हम रिजेक्ट करते हैं, उनका ब्लड नहीं लिया जाता है।
हाँ, हाँ। जी, जी। ड्रग एडिक्ट है ये। जी। समझ में आ जाता होगा। जी, जी। जी, जी, तो जब भी आप
और ऐसे भी अल्कोहल हार्मफुल है, फ़ायदेमंद नहीं है। लीवर में सिरोसिस होती, बाद में कठानें पड़ जाती हैं और बहुत दर्दनाक मौत होती है। हेपेटाइटिस का भी बहुत बड़ा उसका लग गया तो फिर तो बहुत जान बचाना मुश्किल हो जाता है ऐसे लोगों को। हेपेटाइटिस सी बी वो भी लीवर पर अटैक कर देता है, आपने ऐसा भी ये कर दिया।
जी, जी, जी।
तो हम तो कभी रिकमेंड नहीं करेंगे कि आपको उसको लेना चाहिए करके, वो ट्रैंक्विलाइजर के रूप में लेते हैं। मैंने कहा ना कि उससे बढ़िया तो ये है, आप ब्लड डोनेट करिए, उससे अच्छा लगेगा और परमानेंट आपको आनंद आएगा।
जी, जी।
वो सब टेम्पररी है, आठ दस घंटे का बात है।
जी, जी, जी। जी, जी। डॉक्टर साहब हमारे साथ एक कॉलर जुड़ चुके हैं। हेलो।
नमस्कार।
हेलो।
जी मैम।
जी जी, कौन बोल रहे हैं, कहाँ से बात कर रहे हैं?
तोकेश कुमार साहू मैम।
टोकेश जी, बहुत बहुत स्वागत है। क्या जानना चाहेंगे आप? हेलो, पूछिए डॉक्टर साहब से सवाल।
जी मैम, मैं ये पूछना चाहता हूँ कि आदमी अगर डिप्रेशन में रहे
आदमी जी।
और जिनका ब्लड 12 ग्राम हो या 12 ग्राम से नीचे हो
जी जी। जी।
तो उनको ब्लड देने में कोई दिक्कत या कोई परेशानी थोड़ी हो सकता है?
पहले नमस्कार सर, पहली बात तो बताओ 12 ग्राम के नीचे ब्लड वो डोनेट नहीं कर सकते हैं, बारह पाँच के ऊपर होना चाहिए। और दूसरा, डिप्रेशन में अगर हो, अगर उस समय उसका हेल्थ अच्छा नहीं है, जैसे हम बत, आपको बता दें कि अगर आप खाना खा के तुरंत भी आ जाएंगे ना तो हम ब्लड नहीं लेंगे, उसमें हम कुछ घंटे का आवर्स का हमको डिफरेंस करना पड़ता है।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
लगभग 106 सवाल जवाब किए जाएंगे आपसे। अगर आप एक रात पहले अगर नींद भी नहीं लिए हैं तो आपका नहीं लेंगे ब्लड।
हम्म।
फिर आप, आप बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में हैं तो आपका ब्लड नहीं लिया जाएगा।
जी।
क्योंकि आपको मैं बता दूं कि हेल्थ की परिभाषा बहुत बदल गई। पहले हम ये मानते थे, एक समय था कि हम सर्टिफिकेट बताते हाइट वेट पल्स बीपी देखा तो मानते थे कि आदमी हेल्दी, अब नहीं है।
हम्म। जी।
अब, अब उसमें एक शब्द लगा mental health, mental health हो गया है।
Mental health बहुत ज़्यादा, जी।
अब यह भी बता दूं कि उसमें सोशल हेल्थ भी जोड़ दिया। जैसे सड़क के किनारे कोई आदमी तड़प रहा है और आप उसको उठा नहीं रहे हैं, है ना, तो हम ये मानेंगे कि आप अभी भी हेल्दी नहीं हो।
हम्म। हम्म।
आप समझ गए ना, ये हेल्थ की परिभाषा में आ गई है।
जी।
और ब्लड बैंक में तो एक कदम और आगे है कि मॉरल, कि हमें अगर पता चल गया कि आप गलत तरीके से ब्लड देना चाहते हैं या बीमारी फैलाने के उद्देश्य से ब्लड देना चाहते हैं, तो हम बिल्कुल ब्लड डोनेट नहीं करें।
हम्म। हम्म हम्म। बिल्कुल।
आपका मॉरल हेल्थ मतलब आपकी हैबिट्स भी बहुत अच्छी होनी चाहिए। ऐसी हैबिट्स जिससे H I V, hepatitis, V D R L, malaria, आप ये बीमारी को कैरी कर सकते हैं तब भी आप रिजेक्ट हो सकते हैं।
hmm. hmm hmm hmm. जी।
आ, मतलब ये देखिए कि हेल्थ की परिभाषा में ये एक चीज़ एक्स्ट्रा जुड़ती है ब्लड बैंक में आके। बाकी जगह तो आपका फिजिकल, मेंटल और सोशल हेल्थ होता है, डब्ल्यू एच ओ पास कर देता है कि हेल्दी है, पर हम नहीं पास करते हैं ब्लड बैंक में।
हम्म हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म।
तो आप सोचिए कि आपका जो डिप्रेशन है उसका इलाज कराना बहुत ज़रूरी है।
जी जी। हम्म। हम्म।
लोग बहुत डरते हैं कि इलाज कराने से कुछ होगा। हमारे यहाँ क्योंकि इस तरह की चीज़ें नहीं रही हैं।
हम्म हम्म हम्म। जी।
हमारे यहाँ आध्यात्म से डिप्रेशन को बहुत जल्दी ठीक किया गया है, योगा से ठीक करते हैं और मेडिटेशन है।
हम्म। जी जी जी। हम्म।
आप ज़रूर जाइए इनके पास में, अपनी समस्या बताएं, और जब तक आप अपनी समस्या नहीं बताएंगे तब तक वो आपको तकलीफ देगा।
हम्म।
आप खुल के बात करिए, कोई, कोई दिक्कत नहीं है।
जी जी।
आपने बहुत अच्छा सवाल किया, ऐसा सवाल करने की हिम्मत आप में है, मतलब आप उससे उबर सकते हैं।
जी।
सबसे प्लस पॉइंट है आपके में कि आप बहुत पॉजिटिव अप्रोच वाले बन सकते हैं अभी नेगेटिव से।
जी जी। डेफिनेटली। जी जी। अ, सर, किस-किस अवस्था में कौन-कौन से लोग रक्तदान नहीं कर सकते?
ये बहुत बड़ी चीज़ होती है।
ऐसी कौन-कौन सी अवस्था है जब रक्तदान नहीं कर सकते लोग?
देखिए, पैंसठ के ऊपर आप ब्लड नहीं डोनेट सकते, कार्डियक डिसीज में नहीं कर सकते, इंसुलिन पे डिपेंडेंट है, डायबिटीज़ वाले नहीं कर सकते, प्रेग्नेंट लेडी है या दूध पिलाने वाली माता है वो भी डोनेट नहीं कर सकती हैं।
हम्म हम्म।
और मैंने कहा ना, बहुत सारी ऐसी कंडीशन है जो बैक्टीरिया या वायरस को ट्रांसफ़र कर सकती हैं, जिससे पेशेंट को बीमारी लग सकती है।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
जैसे आपको मलेरिया हुआ है तो मलेरिया में हम आपको डिफ़र कर देंगे, डेंगू हुआ डिफ़र कर देंगे।
हम्म हम्म। हम्म।
उसके अलावा अभी और हम लोग इसमें रहते हैं, जैसे आप विदेश से आए हैं, है ना, आपको छः महीने हुए हैं, तो आप ब्लड बैंक में ब्लड डोनेट नहीं कर सकते।
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म।
पहले ऐसा नहीं होता था, क्योंकि ये पेंडेमिक बीमारियां भी अब होने लगी ना, अब माइग्रेशन है।
सर इसका कारण इसका कारण क्या है?
कारण क्या है कि वो छः महीने तक हम नहीं बता सकते ना, विंडो पीरियड होता है ना वायरस का, वो पकड़ में नहीं आ सकता है ना, तो उसको रोक दिया जाता है, नहीं लिया जाता है।
ओके। तो छः महीने बाद। हम्म।
पहले हमारा सवाल जवाब में ये नहीं होता था कि आप विदेश गए थे क्या, है ना, क्योंकि हमें नहीं पता है कि वहाँ पर क्या बीमारी फैली।
हम्म हम्म।
जैसे हमें पता है मान लो टाटीबंध में कोई बीमारी फैली या तेलीबांधा में, जैसे समझ आएगी गर्मी के दिन में पीलिया की बीमारी एक पर्टिकुलर जोन में फैलती है, जहाँ नल के पानी में लीकेज आ जाता है कुछ होता है, तो उस एरिया के सारे डोनर रिजेक्ट हो जाते हैं।
हम्म हम्म जी। जी जी। हम्म। ओके।
मतलब वो फिट है ब्लड देने के लिए, हर चीज़ में फिट है, लेकिन वो ब्लड डोनेट, जैसे आपके भाई को, सगे भाई को जॉन्डिस है और आपकी सेवा करना है और वो इन्फेक्टिव जॉन्डिस है, जैसे हेपेटाइटिस ई है या ए है, और हमें लगता है कि पूरा परिवार उससे बीमार पड़ सकता है, तो ऐसे व्यक्ति के परिवार का सदस्य भी देना चाहेगा उसको मना कर देंगे, भले उसको बीमारी नहीं है।
लेकिन एरिया की वजह से वो जी। हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म जी। तो वो नहीं।
मतलब ऐसा नहीं समझिए कि बहुत ब्लड बैंक में बहुत एक आर्ट है, मतलब ये आर्ट ऑफ लिविंग जैसे आप बोलते हैं ना।
हाँ हाँ हाँ। जी जी जी। सर हमारे साथ कॉलर जुड़ चुके हैं। हेलो।
हाँ हाँ जी सर।
जी हेलो। हेलो कौन बोल रहे हैं, कहाँ से बात कर रहे हैं?
हेलो।
हाँ जी, कौन बात कर रहे हैं?
हाँ। मैं एस के बैनर्जी बोल रहा हूँ नागपुर से।
बनर्जी जी बहुत बहुत स्वागत है, नागपुर से बोल रहे हैं आप, क्या जानना चाहेंगे?
जी जी
हाँ, एस के बैनर्जी।
जी जी पूछिए सवाल डॉक्टर साहब से।
डॉक्टर साहब आपको बड़ी बड़ी प्रशंसा, आपको बहुत प्रणाम।
जी सर।
आ, मैडम ये पूछ रहा हूँ मैं
जी जी।
आ, जो कौन से इंसान जिनको जो कि ब्लड दे सकते हैं, जिनका बहुत से ऐसा सुना है।
प्लीज़ अपना सवाल थोड़ा सा ज़ोर से बोलिएगा।
हाँ, ज़ीरो प्लस पॉजिटिव जिनका कोई ब्लड ग्रुप है जो कि किसी को भी ब्लड दे सकते हैं।
जी। जी।
हाँ। हाँ।
ब्लड ग्रुप जो किसी को भी ब्लड दे सकते हैं, जानना चाहते हैं वो कौन सा ब्लड
हाँ।
हाँ हाँ देखिए सर क्या है,
ग्रुप है?
जो किसी को दे सकते हैं वो, और उम्र कितना, जैसा कि मेरा उम्र 80 के ऊपर हो गया।
ब्लड के दो पार्ट होते हैं, तो आप अस्सी साल में तो नहीं दे सकते, लेकिन आपको मैं सलाम और सैल्यूट करता हूँ क्योंकि आप में जज्बा है।
हाँ, ज़ीरो प्लस पॉजिटिव है तो ये कहते हैं कि ये ब्लड किसी को भी दे सकते हैं, इनका ब्लड ग्रुप ये किसी को भी दे सकते हैं क्या?
देखिए मैं आपको पहले बता दूं कि चार किस्म के मुख्य ब्लड ग्रुप होते हैं, ए बी, ए बी और ओ, और इसके नेगेटिव भी होते हैं, लेकिन कुछ रेयर भी ब्लड ग्रुप जैसे बॉम्बे ग्रुप होता है, तो हमको सेम ग्रुप में ब्लड देना पड़ता है, दूसरे ग्रुप का नहीं ट्रायल करते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म हम्म।
लेकिन जब जैसे मा एक बच्चा पैदा होता है जिसको नियोनेटल जॉन्डिस बोलते हैं, तो उसमें बच्चे का ब्लड ग्रुप अलग रहता है, माँ का ब्लड ग्रुप अलग रहता है।
हुँ। हुँ। हुँ, जी।
तो उसके एक चार्ट अवेलेबल रहता है ब्लड बैंक में कि उसको किस ग्रुप के ब्लड से उसको ब्लड दिया जाएगा और उस ग्रुप का ब्लड उसको दिया जाता है।
हुँ।
ओ ग्रुप का रेड सेल जो होता है, रेड सेल जैसे ब्लड में क्या क्या होते हैं, रेड सेल होते हैं, प्लेटलेट होते हैं, डब्ल्यूबीसी होते हैं, प्लाज्मा होता है।
हुँ। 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 हुँ, हुँ, हुँ।
तो ए बी ग्रुप का प्लाज्मा किसी भी ग्रुप में दिया जा सकता है और रेड सेल ओ ग्रुप का दूसरे ग्रुप में दिया, लेकिन उसकी एक टेक्निक है, आप डायरेक्ट पूरा का पूरा ब्लड नहीं दे सकते क्योंकि ब्लड में तो हर चीज़ कंटेंट करती है ना, उसको वॉश करना पड़ता है सलाइन से और प्लाज्मा को भी पूरा अलग करना पड़ता है जिसमें कि डब्ल्यू बी सी बिल्कुल ना हो, है ना।
हुँ। जी। अच्छा। जी, जी, जी। जी। जी।
तो ये सब निकालने के बाद अगर जो ब्लड देते हैं तो वो जैसे अभी बहुत सारे केस में आपने देखा होगा कि ए बी ग्रुप का प्लाज्मा अगर हम ले लें, जैसे अब रेयर ग्रुप में बता देता हूँ, ए बी नेगेटिव का प्लाज्मा ले लें और ओ नेगेटिव का रेड सेल ले लें, अगर हम इसको मिला दें तो दुनिया में किसी भी आदमी को दिया जा सकता है।
जी, जी। हुँ, हुँ। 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 हुँ, हुँ। हुँ। जी, जी, जी।
ये ऐसा है, टेक्निक है, लेकिन ना ऐसे कॉमन बात नहीं है ये।
अ, जी, जी, जी। जी, जी। सर जैसे कि वक़्त की कमी है तो मैं अंत में आपसे जानना चाहूँगी जो लोग रक्तदान करते हैं उनके लिए आप छोटा-सा क्या संदेश देना चाहेंगे?
सर आप सबको मैं बहुत धन्यवाद दूंगा, बहुत सारी रक्तदान संस्थाएं हैं उनको धन्यवाद दूंगा, दिन रात जुटे हुए हैं।
हुँ। हुँ।
कोरोना में जब लोग घर से बाहर नहीं निकल रहे थे, हमारे रक्तदाता रात भर दौड़ के आते थे।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ।
मुझे याद है कि बहुत सारी डिलीवरी हुई है अभी और कहीं ब्लड नहीं मिल पा रहा था, तो हम लोग रात भर जगते थे।
जी। जी, जी।
हमारे डोनर रात के दो-दो बजे, तीन-तीन बजे तक हमको ब्लड दिए हैं।
हुँ।
तो मैं ऐसे डोनर्स को सैल्यूट करता हूँ और उनका एहसान मानता हूँ कि अगर ब्लड बैंक अगर चलता है तो कानून से नहीं चलता है, डॉक्टर के जज्बात से नहीं चलता है, हमारे इमोशन से नहीं चलता, हमारी मेहनत से नहीं चलता, ये रक्तदान से चलता है।
ग्रेट। हुँ। हुँ। जी, जी। जी।
और रक्त आता कहाँ से?
हुँ।
हमारे छत्तीसगढ़ में मैं आपको बताऊँ, बहुत खुशी की बात है कि पिछले 5-10 वर्षों से जब से मोबाइल की कनेक्टिविटी बढ़ी हुई है, इतना ज़्यादा डोनेशन बढ़ा है मल्टीफोल्ड में।
जी, जी।
और युवा वर्ग को तो मैं इतना धन्यवाद करना चाहता हूँ कि मैं सोचता हूँ कि मैंने अपने जीवन का बहुत बड़ा पार्ट गंवा दिया।
हुँ।
आज मैं सिर्फ 49 टाइम ब्लड दिया हूँ। अगर मैं 18 साल की उम्र से देता तो आज मेरा बहुत सैकड़ा हो जाता। तो मुझे अखरता है सब चीज़ों के लिए। तो मैं सबको सैल्यूट करता हूँ और मतलब कमाल के लोग होते हैं, ईश्वर ने इनको एक अलग मिट्टी से बनाया है।
जी, जी, जी। जी। जी, जी। जी, जी, जी।
हम नहीं समझ पाए कि ऐसे इंसान को हम क्या कहें, हम तो कभी देवदूत कहते हैं और सच में मतलब बहुत भाग्यशाली हम उनके साथ मिलते हैं।
जी, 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 जी। तो सर बहुत-बहुत शुक्रिया। जी, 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 जी। डॉक्टर मनोज लांजेवार हमारे स्टूडियो में और इतनी इंपॉर्टेंट जानकारी दी सर, उसके लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। अभी आप सभी से इजाज़त लेते हैं, बस यही कहेंगे कि आप अपना ध्यान रखिएगा। आप अगले एपिसोड में हम फिर से हाजिर होंगे। नमस्कार।
धन्यवाद।